हेलो दोस्तों, S.k Electronics work में आपका स्वागत है। दोस्तों कैसे हैं आप सभी, आशा करते हैं आप बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों मेरे पास का एक 300 वाट का Amplifier repair होने के लिए आया, जो कि यहाँ पे आप देख सकते हैं स्ट्रेंजर का MCA-316, और ये दोस्तों मॉडिफाइड मॉडल है जो कि अभी दोस्तों लेटेस्ट में आया था। और इसमें जो प्रॉब्लम है दोस्तों वो है हमारे साउंड बहुत ही ज़्यादा धीमा आ रहा है और वो भी फटा हुआ साउंड आ रहा है। तो देखिए दोस्तों, मैंने फ़िलहाल आपको दिखाने के लिए यहाँ पे कि भाई स्पीकर लगा रखा है, देख सकते हैं कॉमन पे एक फोर ओम पे। वैसे इधर ब्लैक लगाना है आपको कॉमन पे, लेकिन सिंगल स्पीकर है तो आप कैसे भी लगा सकते हो, उससे कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो एट ओम्स पे लगाना है आपको, सिंगल स्पीकर जो लगाना है हमेशा याद रखना है, एक स्पीकर अगर आप लगा रहे हैं तो। भाई मैंने यहाँ पे स्पीकर कनेक्ट करके रख रखा है और आप देख सकते हैं ये मेरे पास Amplifier है। मॉडिफाइड Amplifier मैं क्यों कह रहा हूँ, एक तो इसमें दोस्तों अब यहाँ ब्लूटूथ है, पहले ब्लूटूथ नहीं हुआ करता था, और इसके अंदर ट्रांजिस्टर जो है मेटल नहीं है। अब दोस्तों हमारे जो है बावन सौ वाले ट्रांजिस्टर इसके अंदर। चलिए दोस्तों सबसे पहले आपको फॉल्ट दिखाते हैं ऑन करने के बाद। तो मैं यहाँ पे सेट को करता हूँ ऑन, ये देखिए सेट ऑन किया, देख सकते हैं साउंड कैसा आया, ठीक है, ये ऐसा साउंड आया। मैं इसे देखिए दोस्तों स्पीकर बॉक्स स्पीकर पे कर देता हूँ, ठीक है ना। यहाँ पे हमारा यूनिट है, कभी आप ये समझो कि भाई ये पर लेकिन दोनों तरफ चल जाता है, उसको कोई दिक्कत नहीं होती है। तो ब्लूटूथ पे आया और यहाँ पे देख सकते हैं ये हमारी वॉल्यूम यहाँ से फुल थी और यहाँ पे हमारी कम है, यहाँ पे हमारी फुल होती है, ठीक है। यहाँ पे बेस ट्रेबल है, ये देखिए ये फुल है, आप देख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद में मैंने इसे कनेक्ट कर लिया है, अभी मैं सॉन्ग को प्ले करता हूँ। तो देख सकते हो सॉन्ग मैंने प्ले कर लिया है, देखिए ऐसा साउंड आ रहा है इसमें, देखिए, ठीक है। ये ये इसका फुल साउंड था। और मैं आपको एक छोटी सी पहले इंपॉर्टेंट चीज़ बता देना चाहता हूँ, ये Amplifier बहुत छिड़छिड़ा के आया है, हर कस्टमर मतलब हर जो दुकानदार सबने मना कर दी भाई ये नहीं होगा, मतलब उन्होंने देखते मना कर दी कि ये होने होगा नहीं। ऐसा क्या फॉल्ट है कि भाई उन्होंने सबने मना कर दी ये होगा नहीं। भाई वही काम यहाँ पे आता है हमारे पास जो भाई हर को बंदा मना करता है, या मतलब उसको ये होता है कि भाई ये हो नहीं पाएगा या दिक्कत आएगी काम करने में, तो भाई वही फॉल्ट हमारे पास आता है, क्योंकि दिमाग करने ख़राब करने वाले फॉल्ट हमारे पास भेजे जाते हैं सबसे ज़्यादा। लेकिन कोई बात नहीं भाई, हमारा काम है हार्ड वर्क को रिपेयर करना। तो चलिए देखिए दोस्तों, देखिए अब देखिए, ये देखिए ये है इसकी फुल आवाज़, ये देखिए, ये देख सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे मैं फोर ओम पे चेक करता हूँ, ये देखिए, ये देखिए भाई ये है, ठीक है ना। आपने साउंड देख लिया आप, ये देखिए, ये देखिए, ये इसका फुल साउंड था। तो भाई ये है इसके अंदर मेन प्रॉब्लम जो है, ठीक है। तो दोस्तों अब इस Amplifier को हम रिपेयर करेंगे, कैसे रिपेयर करना है कंप्लीट वीडियो देखिए यार, वरना दोस्तों वही छोटे मोटे Amplifier repair करते रह जाओगे, दस बीस पचास रुपए के चक्कर में रह जाओगे। नहीं भाई, अच्छा कमाओ, तगड़ा काम करो, मस्त करो, कोई दिक्कत नहीं है, हम समझाएंगे। तो चलिए दोस्तों इसे रिपेयर करता हूँ, कैमरे को सेट करता हूँ।
और देखिए दोस्तों, हमारी मेन जो वीडियो है सभी बिल्कुल लाइव मतलब साथ के साथ सिखाया जाता है। तो चलिए दोस्तों इसे खोल लेते हैं हम, क्योंकि एक पेच भी पेच भी है ना, हम खोल खोल के दिखाते हैं। दिक्कत यही है कि भाई इसलिए बहुत से भाई हमारी वीडियो को फेक नहीं बता पाते जानबूझकर भी। क्यों नहीं बता पाते? उन्हें पता है सर बिल्कुल लाइव वीडियो बनाते हैं, औरों की तरह नहीं है कोई काट पीट के जुगाड़ भेड़ के रिपेयर करते हो। तो हम जो है ना वीडियो बिल्कुल जेन्युइन बनाते हैं, एकदम ओरिजिनल, जो होगा आपके सामने होगा, क्योंकि भाई हमें भरोसा है हम कर सकते हैं, ठीक है ना। और जिसको अपने काम पे भरोसा नहीं होता ना, वो भाई वही है, पहुँच करा जुगाड़ करा फिर वीडियो बनाई, पहले ही देख लिया क्या है क्या नहीं, तो भाई हमारा वो वाला काम नहीं है, ठीक है ना। तो चलिए भाई ढक्कन भी खुल गया, देख सकते हैं ढक्कन भी अभी पहली बार खुला है, यानी कि जब से वहाँ से आया दो तीन दिन से रखा हुआ था, तो इसका भी समय आया क्योंकि होली का समय चल रहा है हमारे इधर। तो भाई देखिए कंडीशन देख सकते हैं आप, Amplifier वैसे तो देखने में साफ़ लग रहा है, लेकिन इसके अंदर काफ़ी ज़्यादा जंग वंग लगा हुआ है। अभी देखिए आपको मैं थोड़ा सा दिखा देता हूँ, देखिए देख सकते हैं आप यहाँ पे जो है ना सारी चीज़ों पे जंग लगा हुआ है। थोड़ा सा मैं नीचे लेकर आता हूँ कैमरे को, आपको जो अच्छा से दिख जाए। ये देखिए भाई, ये देख सकते हैं इसके अंदर सारी चीज़ों में जंग लगा हुआ है, एक एक रेजिस्टेंस तक में भी जंग लगा हुआ है। ये देखिए, इसलिए ही शायद सबने मना किया है इसको रिपेयर करने से। देख सकते हैं यहाँ पे कंपोनेंटों में भी जंग लगा हुआ है हर एक लैग पे। तो भाई चलिए रिपेयर तो करना है, अब ये रिपेयर होने आया है। तो सबसे पहले ऐसी जब फॉल्ट आता है आपको क्या चेक करना है, ठीक है ना। तो मैं कैमरे को रख देता हूँ एक तरफ, अभी मैं आपको दिखाता हूँ, समझाता हूँ अच्छे से। तो देखिए दोस्तों, जब आपके सामने ऐसा फॉल्ट आए ना Amplifier में, तो सबसे पहले आपको जो सबसे पहला जो काम करना है फ्यूज चेक करना है। भाई वैसे तो सिंपल सा है, अगर इसका फ्यूज़ ख़राब होता तो दोस्तों डेड कंडीशन में आता, ठीक है ना। लेकिन फ्यूज़ हमारा ठीक होना चाहिए, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, एक बार टेस्ट कर लेते हैं एक बार से। फ्यूज़ को भी एक बार चेक कर लेंगे, शायद अब आपको अच्छे से दिख जाए। फ्यूज़ को निकाल लेते हैं इसको सबसे पहले, यहाँ फ्यूज़ को ही चेक कर लेते हैं। फ्यूज़ तो ठीक है हमारा, फ्यूज़ होल्डर भी क्लीन है। ये देखिए मैं इसको जैसे लगा रहा हूँ स्पार्किंग आ रही है, क्योंकि सेट इससे बंद हो रहा है, इससे चल रहा है, ठीक है ना। ये देखिए मैं लगा रहा हूँ तो फ्यूज़ हमारा ठीक है, फ्यूज़ से कोई मैटर नहीं है। अब हमें सीधा, अब ध्यान देना, सीधा इस कैपेसिटर पे वोल्टेज चेक करनी है। यहाँ पे एक कैपेसिटर लगा हुआ है सीधा, तो मैं इस कैपेसिटर पे वोल्टेज चेक कर लेता हूँ। भाई ये हमारा ट्रांसफार्मर है, चौबीस वोल्ट से हमारा Amplifier चलता है, और ये ट्रांसफार्मर है वो ये हमारा पच्चीस ऐसी होगा तीस इकतीस बत्तीस तैंतीस वोल्ट के आसपास। तो इसमें जो ट्रांसफार्मर होता है यही होता है जीरो तीस का। तो वोल्टेज चेक करते हैं कितनी आ रही है। तो भाई देखिए इसमें तीस पॉइंट पच्चीस वोल्टेज आ रही है, ये बिल्कुल ठीक आ रही है। वैसे तो जीरो तीस इसमें आनी चाहिए थी, क्योंकि दोस्तों सिर्फ उसी से ही। अब ये डीसी पे भी तीस वोल्ट दिखा रहा है, क्योंकि यहाँ पे पूरी फिक्स अभी 200 वोल्ट आई है, 220 आएगी तो यहाँ पे वोल्टेज बढ़ जाएगी, क्योंकि डीसी में थोड़ी सी फालतू हो जाती है। तो वोल्टेज तो करीब करीब ठीक है, जितनी होनी चाहिए ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है।
उसके बाद देखिए दोस्तों, इसमें दो सेक्शन होते हैं, दो तीन सेक्शन होते हैं, इस पर आपको ध्यान देना है, समझना है मेरी बात को। एक होता है फ्रंट सेक्शन, ये ये होता है हमारा वॉल्यूम का सेक्शन और ये होता है हमारा ड्राइवर सेक्शन और इधर होते हैं हमारे ट्रांजिस्टर, ठीक है। अब आपको काम कहाँ पे करना है, सबसे पहले ये ध्यान देना है। तो ये जो ड्राइवर सेक्शन है ये आपको खोल लेना है, ठीक है। तो भाई इसे यहाँ पे हमें खोल लेना होगा, अभी मैं आपको खोल के दिखाता हूँ इसे। तो मैं यहाँ से पेच कर ले लेता हूँ, नीचे एक पेच लगा हुआ है इसके, वैसे तो लग तो दो रहे हैं, एक ऐसी ढीला पड़ा है, ज़्यादा टाइट नहीं है। तो मैं इसे जो टाइट वाला पेच है इसको खड़ा कर लेता हूँ, ढीले वाला तो हाथ से खोल लेता हूँ। तो भाई मैंने दोनों पेच को यहाँ पे खोल दिया है और मैं दोनों पेच के वार्सल निकाल देता हूँ। तो देखिए दोस्तों, दोनों पेज मैंने हटा दिए और ये जो ड्राइवर बोर्ड है हमारा बिल्कुल फ्री हो चुका है, ठीक है जी। अब आपको यहाँ पे ध्यान क्या रखना है, ध्यान देना मेरी बात पे यहाँ आना। मैं थोड़ा सा जूम करके दिखाऊंगा आपको, दो तीन चीज़ का ध्यान देना है इसमें आपको। तो थोड़ा कैमरा जस्ट इसके ऊपर ही फोकस करता हूँ मैं। चलिए अब आपको बिल्कुल सही दिख रहा होगा, ठीक है ना। अब यहाँ पे ध्यान देना, मैं पहले Amplifier को बंद कर लेता हूँ। मैंने Amplifier बंद कर दिया। अब यहाँ पे आपको एक चीज़ का ध्यान देना है, यहाँ पे आपको दो तीन चीज़ मिलेंगी। मैं थोड़ा सा लाइट को यहाँ फिल करता हूँ। देखिए अभी यहाँ पे आपको सही दिख नहीं रहा होगा, क्या चीज़ नहीं सही दिख रहा, बाकी तो सही दिख रहा होगा, लेकिन यहाँ पे जो है ना, यहाँ पे आपको दो तीन तरह के, दो तीन तरह ट्रांजिस्टर से देख रहे होंगे, ठीक है ना, ये तीन लाख के। अब आपको यहाँ पे करना क्या है भाई, मैं आपको बताऊंगा यहाँ पे होता क्या है, ध्यान देना मेरी बात पे। यहाँ तीन, इसमें दो तीन तो लगे होते हैं ट्रांजिस्टर, आपको ट्रांजिस्टर पे ध्यान नहीं देना, इसमें वो लगा होता है एक रेगुलेटर आईसी। जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं बराबर में ये लगा हुआ है सेवन एट वन एट। तो ये काम क्या कर रही है हमारी, जो बाईस तेईस पैंतीस चालीस जितनी वोल्टेज यहाँ से आ रही है, ये ड्राइवर सेक्शन को अट्ठारह वोल्टेज देता है, ठीक है जी। ये हमारा अट्ठारह वोल्टेज देता है इस ड्राइवर सेक्शन को, तभी हमारा भाई ये इसमें जो ट्रांजिस्टर वगैरह वे ऑपरेटिंग होते हैं इसके द्वारा, मतलब जो आगे जो फ्रंट पैनल पे हमारा वॉल्यूम वगैरह लगे होते हैं। तो अब आपको करना क्या है, ये जो अठहत्तर अट्ठारह जो है सेवन एट वन एट जो है, इस पे आपको वोल्टेज चेक करनी है कि भाई इसके लिए वोल्टेज जो ड्राइवर पे जानी चाहिए वो आ भी रही है या नहीं आ रही है। तो भाई उसके लिए आपको करना क्या है, देखिए मैं आपको बताता हूँ कैसे चेक करना है। तो सबसे पहले आपको नंबर देख लेना है, तो मैं आपको थोड़ा सा नंबर जूम करके दिखाता हूँ, ठीक है ना। अभी यहाँ पे थोड़ा सा देखना, तो मुझे शायद आपको दिखाना तो ज़रूरी है, मैं दिखाऊंगा ज़रूर। देखिए वो आपको दिख रहा होगा यहाँ पे एल सेवन एट वन एट, ठीक है ना। यहाँ पे लिखा हुआ है रेडकॉम टू एन बासठ नाइन टू। देखिए इनको छोड़ दीजिए, ट्रांजिस्टर है, यहाँ पे आ जाइए आप, ये देखिए एल सेवन एट वन एट, ये है हमारा दोस्तों एक रेगुलेटर आईसी जो कि अट्ठारह वोल्ट में रेगुलेट कराती है। तो भाई इसको हम देख लेते हैं कि ये काम करा रही भी है नहीं करा रही है। तो यहाँ सेट को करते हैं ऑन, तो यहाँ पे हमारा सेट हो गया ऑन। और यहाँ लिया हमने मल्टीमीटर, मल्टीमीटर है ऑटो फंक्शन पे, ठीक है ना, स्मार्ट मीटर है, आप सिंपल ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, मुझे उससे दिक्कत नहीं भाई, मुझे अच्छा लग रहा है ये तो मैंने ले लिया ये। तो भाई आपको Amplifier ऑन कर लेना है और यहाँ पे ये वाली निगेटिव प्रोब आपको इस तरह से यहाँ पे लगा लेनी है, यानी कि जो उसके बीच वाली पिन है।
और आपके बीच यहाँ पे पिन नंबर वन, ध्यान देना, पिन नंबर वन पे आपको यहाँ वोल्टेज चेक करनी कितनी आ रही है। तो देखिए, ये देखिए यहाँ लिखा हुआ है डी सी के, डी सी लिखा हुआ है बाईस पॉइंट चवालीस वोल्टेज, चवालीस इकतालीस आ रही है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। अब इसकी तीसरी पिन पे हमें मतलब है कि भाई ये अट्ठारह वोल्टेज दे भी रहा है नहीं दे रहा है। तो देखिए जी वोल्टेज चेक कर लेते हैं, तो अट्ठारह वोल्टेज बिल्कुल करेक्ट आ रही है, कोई दिक्कत नहीं है, कोई परेशानी नहीं है, ठीक है जी। उसके बाद में एक अब जो अगली दिक्कत आती है भाई, हमारा यहाँ अट्ठारह वोल्टेज करेक्ट है तो इसका मतलब ड्राइवर बोर्ड चल रहा है। अगला आता है इसमें एक प्रीसेट लगा होता है इस वाले एम्पलीफायर में, ठीक है ना, ये पुराने एम्पलीफायर जो होते हैं। तो आपको जो प्रीसेट देखना है कि प्रीसेट ख़राब तो नहीं हो रहा, तो सबसे पहले आपको बैक साइड पे आ जाना है। तो मैं बैक साइड के लिए सबसे पहले इसका पेज खोल लेता हूँ। देखिए इसमें प्रीसेट की वैल्यू क्या क्या रहती है, अभी ध्यान देना, इंपॉर्टेंट चीज़ है अभी ये। इसमें प्रीसेट की वैल्यू दोस्तों अपनी सौ ओम से पचास ओम के बीच में भी रहती है किसी किसी एम्पलीफायर में, लेकिन मोस्टली जो जितने ज़्यादातर जो इस यहाँ पे एम्पलीफायर आते हैं इस तरह के पुराने वाले, उनमें क्या होता है दोस्तों, सौ ओम का एक प्रीसेट लगा होता है, ठीक है। तो वो थोड़ा सा हाफ पे करके छोड़ देना और डीसी ऑफसेट के लिए होता है। तो दोस्तों वो हमें प्रीसेट भी अगर हमारा ख़राब हो जाए ना, या इसमें वोल्टेज अच्छे से ना जा पाए, तभी दिक्कत बनती है। तो भाई हमें अब ये प्रीसेट को चेक करना होगा, ठीक है। प्रीसेट को चेक कैसे करना है, ध्यान देना मेरी बात पे, इंपॉर्टेंट चीज़ है। देखिए भाई amplifier repair होना आया तो रिपेयर तो करेंगे, आवाज़ ऐसी करनी है बिल्कुल जैसी इसकी पहले थी बिल्कुल कभी, ठीक है। तो बने रहना भाई वीडियो को, क्योंकि देखिए मैं चाहता हूँ भाई जो मेरे वीडियो को देखे कुछ ना कुछ भाई अपना रोजी काम करे या कुछ ना कुछ नॉलेज ले। तो ये हमने इसकी पीछे की सीट निकाल दी है। तो भाई यहाँ पे एक प्रीसेट लगा हुआ है, ये शायद किसी ने छेड़खानी करी रखी है यहाँ पे खूब। तो यहाँ एक प्रीसेट लगा हुआ है, देखिए प्रीसेट में तीन लैग हैं इसमें, एक दो तीन ऐसे हैं, जैसे यहाँ पे देख सकते हो दो इधर जॉइंट है और एक हमारे नीचे की तरफ जॉइंट है। तो यहाँ पे पहली देख सकते हो, पहली बीच वाली जो है तो यानी कि दूसरी नंबर और तीसरी नंबर आपस में जॉइंट है, और यहाँ से यहाँ मतलब यहाँ से यहाँ तक काम कर रहा है। तो एक बार चेक कर लेते हैं प्रीसेट हमारा सही तरीके से काम कर रहा है नहीं कर रहा है। तो हम करेंगे क्या, अभी यहाँ पे सेट को हमें फ़िलहाल करना होगा बंद, तो सेट को कर लेते हैं यहाँ से बंद, ठीक है जी। हमने सेट को बंद कर लिया। ध्यान देना मेरी बात पे भाई, ये कुछ काम की बात है, सिक्का करो और काम की चीज़ें करा करो तो कुछ बन पाओगे, वरना भाई बेकार है ज़िंदगी में कुछ ना रखा उल्टी सीधी वीडियो देख के। तो एक प्रोब हमने यहाँ रख ली और एक प्रोब यहाँ रख ली, तो ये तो ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो ओम्स आ रहे हैं। क्या प्रीसेट पूरा घुमा हुआ है? प्रीसेट पूरा भी नहीं घूम रहा है। तो हम क्या करेंगे दोस्तों, प्रीसेट को हल्का सा मूवमेंट करेंगे, प्रीसेट को हल्का सा मूवमेंट करेंगे इधर की तरफ को। तो अब देखते हैं सौ ओम की वैल्यू है तो भाई कम से कम इसके अंदर पचास पचपन अड़सठ इस तरह की वैल्यू आनी चाहिए। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे अभी फुल बीप साउंड दे रहा है, नहीं इधर से आ रहा है एक सौ इकतीस सत्ताईस, बाईस। तो आपको करना क्या है यहाँ पे, आपको सबसे पहले क्या काम करना है, यहाँ पे एक सैंतालीस ओम की रेजिस्टेंस ऐसे ही लगा के देखनी है। तो मैं यहाँ पे एक सैंतालीस ओम की रेजिस्टेंस ले लेता हूँ, क्योंकि क्या सैंतालीस की ले लो या पचास ओम की ले लो भाई, जो प्रीसेट से हाफ हो। तो जहाँ प्रीसेट के पिने हैं यहीं पे लगा लेता हूँ, ठीक है जी। तो मैंने ये एक रेजिस्टेंस लगा ली, ठीक है, यहाँ पे एक रेजिस्टेंस लगा ली, देख सकते हैं। और सेट को ऑन करके देखता हूँ अब, ठीक है जी। तो यहाँ पे सेट को ऑन करके देखता हूँ। ये मैंने इसके स्पीकर के वायर लगाए, लगा लेता हूँ यहाँ एट ओम पे और कॉमन पे। ध्यान देना, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं ये जो मैं सिखाता हूँ। और सेट को करता हूँ ऑन, देखिए सेम कंडीशन है अभी। अभी सॉन्ग प्ले करता हूँ, ये सॉन्ग प्ले हो गया। ये इसकी फुल आवाज़ पे भी अभी ऐसी आ रही है, देख सकते हो। तो यहाँ से हमारा फॉल्ट क्लियर नहीं हुआ, तो यहाँ से सेट को कर लेते हैं ऑफ। अब हमें ये देखना होगा इसके अंदर कोई कंपोनेंट गल तो नहीं रहा, टूट तो नहीं रहा, या कोई रेजिस्टेंस ओपन तो नहीं है। तो भाई इसे यहाँ से कर लेते हैं ऐसे, और अभी यहाँ पे इस तरह से आ रहा है सीधा, ठीक है। और हमें ये देखना है कोई रेजिस्टेंस वेजिस्टेंस तो नहीं गली हुई है भाई। ये भी नहीं है ओपन, ये भी नहीं है, क्योंकि ज़्यादा जंग लगा हुआ है तो कोई ना कोई कंपोनेंट भी ओपन हो सकता है, या ड्राई सोल्डिंग हो रही हो। ये भी नहीं है, ये भी नहीं है भाई, ये भी नहीं है। ये देख सकते हैं यहाँ पे एक रेजिस्टेंस ओपन है, और ये यहाँ से ये, ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, ये भी नहीं है। तो यहाँ से सिर्फ एक रेजिस्टेंस ओपन है। और इसका कलर कोड क्या है यहाँ पे, ब्लू, ग्रे, ऑरेंज, ठीक है। तो ये है सिक्सटी एट के की रेजिस्टेंस है। तो सिक्सटी एट की तो मेरे पास नहीं है फ़िलहाल, मेरे पास जो रेजिस्टेंस है वो है तैंतीस के की। तो मैं दो रेजिस्टेंस लेता हूँ तैंतीस के की। तो मेरे पास ये तैंतीस के की रेजिस्टेंस है, तो तैंतीस के को मैं सीरीज़ में लगाता हूँ और अभी इन्हें सो दोनों को एक तरफ सोल्डिंग करता हूँ, अभी आपको दिखाता हूँ। तो भाई मैंने दो रेजिस्टेंस को सोल्डिंग कर लिया है, आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से, यहाँ पे देख सकते हो। तो मैं क्या करूँगा, इस रेजिस्टेंस की जगह उसको इन इस रेजिस्टेंस को लगा दूंगा, ठीक है ना। तो मैं यहाँ पे इस रेजिस्टेंस को यहाँ से ओपन कर लेता हूँ। तो ये देख सकते हैं मैं इस रेजिस्टेंस को यहाँ से दोस्तों ओपन कर लेता हूँ, आपके सामने है। अभी ध्यान देना दोस्तों, काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें सिखा रहा हूँ। और ये रेजिस्टेंस देखिए दोस्तों जो हमारे यहाँ पे इनपुट सेक्शन पे लगी हुई है, ठीक है। इसको यहाँ से हटा लिया मैंने, तो ये देख सकते हैं। अब यहाँ पे दोस्तों जो हमने सीरीज़ बनाई है, छियासठ के की जो रेजिस्टेंस है, छियासठ के की लगा रहे हैं हम इसकी जगह, कोई दिक्कत नहीं है भाई, एक दो परसेंट टॉलरेंस भी चल जाता है, कोई दिक्कत नहीं है, हम इसकी जगह लगा रहे हैं। तो अभी हम यहाँ पे ये रेजिस्टेंस को फिक्स करेंगे, ठीक है जी। भाई देखिए हम जो है ना यहाँ पे जो काम करते हैं बिल्कुल आपके सामने लाइव काम करते हैं। तो भाई यार वीडियो को लाइक भी कर दिया करो, बहुत मेहनत करके आपके लिए वीडियो शूट करते हैं पैसा लगा कर, तो प्लीज़ आपसे निवेदन ये रहता है वीडियो को लाइक कर लिया करो, ठीक है ना। तो मैं वो वाली रेजिस्टेंस मैंने खो गई, मैं इसको लगा लेता हूँ, तो मैं इनको लगा लेता हूँ यहाँ से, इस तरह से कर लेनी होगी दो रेजिस्टेंस, और यहाँ से हमें इस तरह से लगा लेनी होगी। यहाँ पे आप देख सकते हैं, ठीक है, इस तरह से यहाँ पे लगा लेनी है। फिर आपको यहाँ पे सोल्डिंग कर देनी है। मैंने सोल्डिंग कर दी यहाँ पे, और नीचे की तरफ भी यहाँ पे लगा लेता हूँ। अभी सेट ऑफ है मेरा, तो यहाँ पे हमने सोल्डिंग कर दी है, और इसकी जो एक्स्ट्रा लैग है वो कट कर लेनी है यहाँ से। भाई मैंने दो सौ दो रेजिस्टेंस का ब्रिज मतलब दो रेजिस्टेंस सीरीज में करी थी, वो खो गई, कोई दिक्कत नहीं, हमने दूसरी ले ली। तो देख सकते हैं दोस्तों मैंने इस तरह से रेजिस्टेंस लगाई है। तो चलिए दोस्तों एक बार फिर से टेस्ट कर लेते हैं इसको। तो सेट को करते हैं ऑन, यहाँ से ऑन हो गया है।
Bluetooth mode.
तो अब के तो आवाज़ बहुत अच्छी सी आई है दोस्तों, देख सकते हैं आप, बहुत अच्छी आवाज़ आ रही है।
Connected.
पहले से तो आवाज़ बहुत बदल गई है। तो अभी देखेंगे दोस्तों, ये देखिए दोस्तों,
Finding life along the way, melodies we haven't played.
ये देखिए,
No, I don't want no rest.
ये देखिए,
Echoing around these walls,
ये देखिए, ठीक है। अब इसके इक्वलाइजर भी चलने लगे हैं, और हमारी जो बेस मतलब जो स्पीकर है वो अच्छे से काम कर रहा है। अब पहले सीरीज में कोई ऐसा बल्ब भी नहीं चल रहा था, जैसे आवाज़ बढ़ा रहे थे जैसे बलना चाहिए था। तो अब देखिए दोस्तों इक्वलाइजर भी चल रहे हैं, पहले इक्वलाइजर भी नहीं चल रहे थे। ये देखिए, ये देखिए,
wastelands through the highways, till my shadow turns to sun rays.
ये देख सकते हैं आवाज़ भी क्लियर आ रही है, कोई दिक्कत नहीं, आप देख सकते हैं। ये देखिए, यही स्पीकर चल रहा है, देख सकते हो, ये देखिए, ठीक है, आपके सामने है। मैं ज़्यादा बेस टेबल इसकी नहीं खोल सकता क्योंकि भाई छोटा स्पीकर है चेक करने के लिए, लेकिन जो फॉल्ट था वो हमारा क्लियर हो गया। पहले इक्वलाइजर भी नहीं चल रहे थे, इतनी मंदी आवाज़ थी, क्योंकि आप चाहे पहले आवाज़ देख लेना क्या थी और अब देख लो क्या आवाज़ है। देखिए, ये देखिए, थोड़ी सी आवाज़ करते ही इतनी ज़बरदस्त आवाज़ आ रही है, देखिए, ये देखिए,
Fueled by them to see the
ये देखिए। तो भाई बस हमारा देखिए ये छोटा सा फॉल्ट है, यहाँ पे एक रेजिस्टेंस जो है ये गली हुई थी और हमने दोस्तों फॉल्ट को क्लियर किया, समझा, उसके बाद रिपेयर किया। पहले मैंने बताया आपको ड्राइवर सेक्शन पे वोल्टेज चेक करनी है, हमने ड्राइवर सेक्शन पे वोल्टेज चेक करी, वे क्लियर थी। तो उसके बाद हम आगे बढ़े कि भाई हमारा यहाँ पे भी दिक्कत हो सकती है, क्योंकि फिर रेजिस्टेंस वेजिस्टेंस का ही फॉल्ट है। अगर आपका दोस्तों ये ऐसा आवाज़ फटी फटी आ रही है, प्रीसेट भी ठीक है, वोल्टेज भी ठीक है, क्योंकि अगर वैसे आती कोई अलग उल्टी सीधी तो भाई हमारे ट्रांजिस्टर ख़राब रहते हैं, जैसे शॉर्टिंग वाला सीन होता है। लेकिन ये आवाज़ फटी फटी आने का मतलब क्या होता है कि हमारी जो सिग्नल जो है पूरे नहीं जा रहे या वोल्टेज पूरे नहीं जा रहे। वोल्टेज पूरे थे लेकिन सिग्नल पूरे नहीं जा रहे थे। सिग्नल क्यों नहीं जा रहे थे? वो हमें रेजिस्टेंस गल चुकी थी, हमने रेजिस्टेंस चेंज करी और हमारे सामने ये Amplifier ओके हो चुका है, देख सकते हो। ठीक है, हमारा Amplifier क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं है। आज के लिए इतना ही दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय श्री राम दोस्तों। वीडियो लाइक कर लेना, जो चैनल पर नए हो सब्सक्राइब कर लेना। Thank you.